जै जिवदानी ब्यूटी विद आस्ट्रोजी की फाउंडर मैं कामी निखना आप सभी समझदार सुरोताओं के साथ एक बर फिर सापताहिक राश्ची फल लेकर हाजिर हूँ यह सापताहिक राश्ची भविष्य तारीक 25 जुलाई 2021 से लेकर तारीक 1 ऑगस्ट 2021 तक है इस सपताह में होने वाली घटनाओं का विवरण मैं आपको दूँ इससे पहले मैं आप सबसे निवेदन कर दूँ कि सब्सक्राइब कीजे मेरा ये यूट्यूब चैनल जब आप सबस्क्राइब करेंगे तो पॉप अफो कर उपर बेल बटन आएगा और उसे क्लिक करते ही मेरे चैनल की सभी जानकारियां आप तक सबसे पहले पहुँचती रहेंगी मैं जो राशीफल बताती हूँ वो लगन के अनुसार बताती हूँ और जिनको भी कंसल्टन्सी चाहिए वो मुझे वाट्सैप कर सकते हैं तो आईए हम जानते हैं मेज से लेके मीन राशी पर क्या असर होगा इस सब्ता हमें सभी ग्रहों का एक बात हम जान ले के 25 तारीक मतलब आज जो है संडे को चंद्रमा देर रात 10 बजे के बाद कुम्भ में चला जाएगा तो मकर के साथ जो उसका सहयोग है शनी के साथ जो वो बैठा है उसका जो भए है वो जो श्रवन नक्षतर है वो आज सुभा 11 बच के 17 मिनिट तक ही है उसके बाद मंगल का नक्षतर है जो भी उदासी या बेचैनी या नुकसान जो भी होंगे आपको वो आज रात्री के पौने 11 के बाद खत्म हो जाएंगे तो इसका मतलब ये सबताह सभी के लिए बहुत अच्छा माना जाएगा अब हम जानते हैं के बुध भी करक में आज प्रवेश कर जाएंगे जिसका वीडियो मैंने डिटेल में आप सभी को प्रवाइट किया है डिस्क्रिप्शन में आप उसका लिंक देख सकते हैं बूध के उपाय का भी डिस्क्रिप्शन में लिंक आप लोगों को दे देती हूं 26 तारीक को जया पार्वती वरत समापती है 27 तारीक को अंगार की संकष्टी चतुरती है चंद्रोदै रातरी नौबच के 69 मिनिट तक है आप चंद्रोदै देख के अपना वरत खोल सकते हैं गणिजी का इसके साथ ही आपको एक बता दूँ के सीधा इसके बाद 31 तारीक को कालाश्टमी है मासिक कालाश्टमी और अश्टमी तिथी की वृद्धी है और इस सब्ताह में कोई खास घटना नहीं होने वाली तो चलिए हम जानते हैं मेंस से लेके मीन राशी पर क्या प्रभाव पड़ रहा है चंद्रमा की मुमेंट अब शुभ है बाकी सारे ग्रह क्या कहते हैं मेंश राशी मेंश राशी के लिए चंद्रमा की जो ये मुमेंट है ये कहती है कि आपका माइंड कूल रहेगा, बच्चे कूल रहेंगे, पैसे आएंगे, धन आएगा और आपके लगन के स्वामी जो नीच के थे वो हड़ चुके हैं और आपको अब जोश, होश, उत्सा, पड़ाक्रम, पढ़ाई, इंजिनेरिंग, डॉक्टरी, इन सब चीजों से रिलेटेट सा जग कर देते हैं आपके खुद के बच्चे भी बहुत ज़ादा स्ट्रोंग हो जाते हैं, माइन पे बहुत ज़ादा रोमेंटिसिसम चाया हुआ है, अगर कोई अपोजिट सेक्स से मितरता करेंगे तो बहुत ध्यान से करिएगा, क्योंकि ऐसा नहों आगे चलके फिर कोई आप धोका खाए और अगर आपसे कोई विवाह करने के लिए तयार है, तो विवाह की उससे अनुमती पहले ले लिजेगा, तो आगे और मैं आपसे अगर बात करूँ कि मंगल जो है, आपके अश्टम स्थान के भी स्वामी हैं और नजर है उनकी अश्टम स्थान पर तो आपकी हेल्थ भी अच्छी हो जाएगी क्योंकि वो आपके लगन के स्वामी भी बनते हैं, विवसाइक पार्टनर के साथ अच्छी च्छनेगी, विवाहित जीवन के पार्टनर के साथ आपको कलहकलेश नहीं करना है, इन दिनों शनी और गुरू वक्री है, तो याद रखे जो स्लो हो गए क उनको चलने दीजिए स्लो जैसे चलते हैं, पैसे जो स्लो आ गया आने दीचे, राहू बैठा हुआ है दुसरे स्थान पर तो गलत पैसे ना आए, इसका बस ध्यान रखेगा, और अपनी एनके प्रकार और फिर भी तवियत का ध्यान आपको रखना ही है, जब तक अश्टम रिलेटेड विवार, पैसों से रिलेटेड विवार कर सकते हैं, लेकिन बहुत समल के, कशनी के घर में फिर भी रहेंगे, चंदर बहुत ज़्यादा स्वस्त नहीं है, और ये जो मंगल आपके चतुरत में आए, ये आपके घर में कलहकलेश न करें, हाला कि इनकी अगर अब कर सकते हैं, जल्दी सूर्य भी यहां पहुचेंगे, तो आपका जो डील होगी, वह फाइनल हो जाएगी, अब बूध की बात करें, तो बूध आपको अच्छा परिणाम देने जा रहे हैं, माइंड आपका फ्रेश होगा, बच्चों का माइंड फ्रेश होगा, जब स साइट से रिलेटेड आप अच्छे डिसीजन लेंगे, आप पैसों से रिलेटेड परिवार से लेकर, हर बातों को लेकर अपने बोलने चालने के काम में, धन कमाने में, आप सज़ग हो जाएंगे, राहु के वज़ा से बहुत दिनों से परसनालिटी में मलीनता है, तो मेर अगर उमर बीत रही है, लेकिन ये वस थोड़े ही महीनों की बात है, बाद में आप काफी सज़ग हो जाएंगे, धनलाप की भी जो सिती है, वो भी स्लो है, और जो आता है, वो खर्च हो जाता है, तो उसके लिए जादा सोचिये मत, सूर्य अभी आप से काम करवा रहे हैं हाला कि अगर कोई किसी प्रकार की हड़ी, दांस, कल, आखें, इन सब चीजों में दर्द हैं, तो अपना डॉक्टरी चेक अप अगरा कराते रहे हैं, छोटे भाई बेनों से आपको फुल सपोर्ट रहेगा, मितुन राशी, आपके लगने से आगे बढ़ गए अब बुध और बुधादिते योग बना कर आपको काफी फायदे नेरे लगे आपकी वानी से रिलेटेड, आपकी कन्सल्टनसी, कораंसेलिंग के बिजनेस से रिलेटेड, सिंगिंग से रिलेटेड, आप विज़ाइक रूप से सोचेंगे, पैसे बनाएंगे, आप चाहेंगे के कहीं से आपके घर में जो आपूरतियां हैं वो पूरी होती रहे आपके घर की भी आपको फिक्र रहेगी अभी जो माइंड है वो आपका माइंड कहता है कि आप काम तो करते जाएं और अपने जो पेंडिंग काम है उनको खत्म करें तो बिल्कुल सही सोच है बच्चों से हो और आप ऐसे काम बहुधिक काम भी बना सकते हैं जो अभी आपको जरूरत है लेकिन बहुत जादा गुद्धी न भी चले तो परिशान मत होईएगा आप कर सकते हो माहलक्षमे नमा के जाप या दुर्गा सब्तशती के पाथ अभी शनी वक्री है तो एक तरह से अच्छ क्योंकि अगला साल आपके लिए बहुत अच्छा जाने वाला है इसलिए अभी से तयारी आप शुरू कर लीजे याद रखें के मंगल की स्थिती भी अब पहले से भहतर हो गई है और आपका उसा उमंग पराकरम खुब बढ़ गया है बच्चों की स्थिती अच्छी है और अभी फिलाल आपको काम काज में ध्यान देने की जरूरत है करकराशी आपके लगनभाव का स्वामी इस हफते बस दो ढ़ाई दिन के बाद कमफरिटेबल हो जाएगा तब तक दो ढ़ाई दिन थोड़ा समा लिए लिक्विड चादा पिएं शिवजी की आरादना करें अप बैसों की जरूरत है उसका क्या होगा आपको यह सोचना चाहिए भी कि आपके जो मंगल एक्टिव हो गए तो मंगल एक्टिव हो गए करते हैं या आपको कोई कोर्स करने हैं बड़े-बड़े या डॉक्टरी करनी या इंजिनेरिंग करनी जो भी करनी अब आगे बढ़ी है रुकिये नहीं क्योंकि ये समय अच्छा है महीना डेड़ महीना आप काफी कुछ बना सकते हैं अपना और विवाहित जीवन की जहां त स्पेस बनाते हुए अपने इस बुरे समय को काट लें आपके दश्रमभाव का स्वामी है मंगल वो आपसे काफी कुछ ऐसे काम भी करवाएगा जिसमें जमीन जायदा नौकरी पेशा इस्टेट एजनसी या कुछ ऐसे आपको ओहदे पे जाना है वो सब काम वो आपके फल अभी जुस्तिती बनी हुए उसके हिसाब से बता रही हूँ कि वो आपको काफी फायदा दे रहे हैं सामने गुरू है दृष्टी है शुब और शुक्र बैट कर आपको बेचैन करते हैं आपके विपरीत सभाव के स्वामी हैं शुक्र लेकिन वहाम अंगल ने आकर बाग समस्या उसब अब टोल तो कर रही थी लेकिन हिम्मत होसला आपको दिया है आपके माने और हिम्मत होसले से अब आप काम पे लग जाएंगे लगिए अच्छी स्थिती है धन भी आएगा पैसा भी आएगा लेकिन खर्च होने की भी उतनी संभावना रहेगी जोरो शोरो में इसलिए अपना पैसा समाल के रखें याद रखें कि अभी जो स्थिती बनी हूँ ये सूर की वो आपकी तबियत भी समालने के लिए कहती है तो आपको हड़ीजकल दान तांके स्पाइन रुमर्टीजम अर्थराइडस कोई भी समस्या है तो आप सूर यसनान करें गैतरी के जाब करें विद्यार्थियों के लिए समय थोड़ा सा ढीला है लेकिन बुरा नहीं है आप अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू करें प्रेम संबंद वालों के लिए भी समय बुरा नहीं है अपने बातों को समाल के चलें तो अच्छा रहेगा कन्याराशी आपके लिए लगन रखें के उधर बैठा हुआ साथ में सूर्य भी तो विदेश रिलेटेट कामों पे खर्च हो सकते हैं प्रेम संबंदों पे खर्च हो सकते हैं नहों तो आप सोच सकते हैं कि कुछ वीजा वगरा लगाना अभी से शुरुवात करिए सब काम आगे चल के आपके हो जाएंग आपके विदेश में भी जल्दी काम बनने वाले हैं तो आप उस पर भी कॉंसेंट्रेट कीजिए अभी फिलहाल आपको जो तबियत खर आपकी जो चिंता थी वो थोड़ी बहुत अभी बनी रहेगी लेकिन पहले से काफी बहतर है आपके जो विवाही जीवन में आपको कल हकलेश महसुस हो रहा है उसके लिए मैं आपको सजब करना चाहती हूँ कि बिलकुल भी इस साल में एपरिल तक विघटन नहीं करना है अलग नहीं होना है एपरिल के बाद सब सितियां कंट्रोल में आने वाली है तब तक अपने आपको शान्त रखें याद रखें कि जो द हुए हैं उनकी स्तिती बहतर करने के लिए आपको स्तियों की हल्प कर सकते हैं घर की औरतों की इज़त करें घर के कपड़ों को सहिच के रखें तो अपने आप शुक्र कंट्रोल में आएगा कुछ सोंदर प्रसादन स्तियां लगा सकती हैं मैं शुक्र के उपाए आप बहुत कमफर्टिबल नहीं लेकिन फिर भी फाइदे दे रहा है माइंड को एकदम फ्रेश रोमांटिसिजम में ले आता है काफी कुछ तितियां जो हैं पहले से समल गई हैं अभी धन भी आने वाला बना है पैसे आएंगे संचित भी होंगे जमा करेंगे बैंक बैलन्स हो कुछ आप चाहते हैं परिवार में लगे तो परिवार में भी लगेंगे कुछ मन मुटाओ परिवार से रिलेटेट कम होंगे और व्यवसाइक बातें सूझेंगी पिता जी से मिलके काम करना है तो वो भी सूझेगा सूझेगा आपको कैसे काम बढ़ाना है कैसे ओफरस ले याद रखें आपके राहू ने जो धमाल मचाई अश्टम में आके उसके लिए आप निरंतर शिवजी को एक जल में काले तिल डाल के चड़ाते रहें कुछ शनिवार के दिन गरीबों को दान करते रहें माता से आपको सहयोग है माता की सला लेते रहें उनकी तवियत का भी ध शादी कर सकते हैं और शादी के आपके योग बने हुए हैं विश्चिक राशी विश्चिक राशी के लिए आपके लगनभाव का स्वामी काफी कमफर्टेबल हो गया है और आप अपने कामों को धना धन बना सकते हैं आपके जमीन जायदात से रिलेटेड नौकरी पेशा ओदा से रिलेटेड आपके पिता से सहयोग मिलने वाले काम वो सब बनाए आप अभी जो धन की स्थिती है वो ये कहती है कि अब धन भी आएगा जो आप इन्वेस्ट इन्वेस्ट कर रहे थे वो मत कीजिए अब बढ़ोरी है विवसाय बढ़ाईए आपके बच्चों से र रखती है उनके विश्य में थोड़ा अभी आपको समहल के ही चलना है घर की और प्रॉपर्टी की और मा की तवियत का आप ध्यान रख सकते हैं वैसे आप प्रॉपर्टी खरीदने की योग बने हुए आपके तो आप खरीद सकते हैं और इन दिनों जो मंगल की भी स्थिती यह वो भी कहती है कि गुरु मंगल का यह दृष्टी योग आपकी प्रॉपर्टी का काम करा सकता है तो आगे बढ़िये परिवार में आपके विवाहिच जीवन में जो भैंकर कलहकले शगर हो जाए उससे बचिए क्योंके राहु बैठा है सब्तम में और आपको जो है समह आपके लगनभाव का स्वामी अभी थोड़ा सा अस्वस्त है और वक्री है इन सब कारणों के वज़े से आपका काम रुका हुआ है अब देखिए जो बढ़के मीना थाम ले मीना उसी का है आपको बढ़के काम थामना पड़ेगा आपको किसी भी काम को मना नहीं करना पड चाहिए आप अपनी प्रसिद्धी खुद करिए अभी तो इंटरनेट बगरा बहुत हैं तो आप करिए तो आपके काम होंगे इससे आपके मां को भी सपोर्ट घर को सपोर्ट मिलेगा घर में खुशी आएगी अब माइंड आपका जो है वो पहले से जादा तेज चल रहा है क क्योंकि अभी मंगल भी आ गए है और सूरी आ जाएंगे अगले महीने तो अगले महीने तक आपकी डील बन जाएगी यह मैं आपको विश्वास से बोलती हूँ इसलिए आप अभी से काम करना शुरू करिए तो अगले महीने तक आपकी डीले बननी शुरू हो जाएंगी आ प्राइकी से जोरदार विदेश रिलेटेट कारिकरम अभी टाली दे तो अच्छा है नहीं तो आधे अधूरे रहे के फिर बिगड सकते हैं जुबान मीठी रखें कडवी ना रखें उसी से काफी नुकसान हुए हैं आपके और आपके पैसे के मकर राशी लगन में बैठा श थोड़ा बहुत है वो उससे आपको स्पेस बना के और अपनी स्थितियों को क्लियर रखके आगे चलना है अभी जो स्थिति कहती है आपको वो ये है कि मंगल का जो ये ट्रांसफॉर्मेशन है सिंगराशी में या अश्टम भाव में चला गया है मंगल और वहां बैठके य आपके व्यवसाइक की वर्दी तो करेगा आपड़ घर में एकलहकलेश व्यवसाइक पार्टनर के साथ मत बेच से जुबान चलना जादा आया गर्मा कर्मी होना इन सब चीजों से बचिएगा याद रखें के मंगल एक मंगली की योग भी बनाता है तो अभी आपके शाद की जरूरत आपको पढ़ने वाली है अभी जो धनला बारा है उसको बचा के रख लीजिए अपने पैतरिक संपती से रिलेटेड व्यवार भी समाल के रखें किसी भी प्रकार के व्यसंद वगरा में पढ़ने की आपको और आपके बच्चों को जरूरत नहीं है प्रलोभन म मत पढ़िये और गलत मित्रों से साफधान रहिए कुमबराशी आपके लगन में बैठा गुरू शादी की योग बना के भी पीछे हड़ जाता है अब ये स्तिती है लेकिन इस पर मंगल की दृष्टी पढ़ने से सामने याद रखें वो शनी का घर है तो वो थोड़ा सा स् शष्ट में आ गए तो वैसे तो कालपूरुष की कुंडली के हिसाब से शष्ट में बुद्ध उच्च के होते हैं इसले कोई खराब तो असर नहीं देंगे फिर भी आपकी बुद्धी आपकी दिमाग में अगर कोई कंफ्यूजन है तो आप स्री कृष्ण की आरादना नि बुद्ध के उपाए हैं जमीन जाइदात से रिलेटेड अभी फैसले ले सकते हैं विवाही जीवन के सपोर्ट से आगे बढ़ सकते हैं और साथ साथ अपने व्यावसाइट पार्णर के सपोर्ट से भी जमीन जाइदात इस्टेट एजनसी नौकरी के लिए आगे बढ़न हो सकता है आपके कई सारे ऐसे काम जिसमें इंजिनेरिंग डॉक्टरी वगरा इन्वाल्ड हो वो सब बहुत बढ़ जाएं विद्यार्थियों के लिए अभी समय चैलेंजिंग है और प्रेम सम्मंदों के लिए आपको थोड़ा सा बहुत स्टबन होके नहीं चलेगा थोड अपने प्रेम सम्मंद से तो बिल्कुल भी कट गए है लेकिन साथ मैं अपने विदेश रिलेटेड काम से भी कट गए है तो दिमेंदी में भी वैसे भी पैंडमिक ये खुलेगा और पैसा भी दिमेंदी में खुलेगा और आते 2-4 महिनों में स्टिती कंट्रोल में आ अभी मंगल की स्थिति जो है वो कहती है कि आपके शत्रू हंता योग बना तो आपके साथ जो बुरा कर रहे थे उनका दमन अपने आप हो जाएगा और आप अपने बैंकिंग रिलेटेड विभार लोन से रिलेटेड विभार जो है वो बना सकते हैं अपने ओफर्स जो आपक जाएगा आपके विभाहित जीवन के पार्टनर और आपके माता का बहुत बड़ा रोल होगा इसमें आपके बच्चों को सुधारने के लिए आपकी विचारधारा बदलने के लिए लेकिन उन्हें गलत मत समझिएगा यात्राएं जो हो रही हैं उसमें आपको अपनी तब धीमत्ता से सुधार सकते हैं मैं कामी निखन्ना बता रही थी मेंस से लेके मीन राशी तक का राशी भविश्य फिर मिलूंगी इसी तरह सापताहिक राशी भविश्य लेकर तब तक के लिए आगया दीजे धनवाद और नमश्कार ब्यूटी विद ऐस्ट्रोजी का नारा ह की सिवा करें राहू के तू शनी की शांती अपने आप हो जाएगी गोड ब्लेस यू टेक केर इन कुट बै अगया दीजे धनवाद और नमश्कार